आपको नहीं लगता को इंग्लिश में क्या कहते हैं और ऐसे ही कुछ और सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। आपको नहीं लगता आप दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो जैसे हम किसी को कहते हैं कि आपको नहीं लगता कि वो आपके साथ गलत कर रहा है या आपको नहीं लगता कि वो ऐसा कर रहा है, तो उस आपको नहीं लगता को आप कह सकते हैं don't you think, don't you think. या फिर आप कह सकते हैं you don't believe या you do या do not you think, यानी कि क्या आप ऐसा नहीं सोचते हैं। तो उसके लिए आप कह सकते हैं you don't believe, यानी कि आपको नहीं लगता या आप विश्वास नहीं करेंगे, या do not you think. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि क्या आपको नहीं लगता कि अब जाने का समय आ गया है, तो आप कह सकते हैं don't you think it's time to leave, don't you think it's time to leave. या अगर आप ये कहना चाहें कि क्या आपको नहीं लगता कि बाहर कुछ ज़्यादा ठंड है, तो आप कह सकते हैं don't you think it's a bit too cold outside, don't you think it's a bit too cold outside. या अगर आप ये कहना चाहें कि क्या आपको नहीं लगता कि हमें डॉक्टर को बुलाना चाहिए, तो आप कह सकते हैं don't you think we should call the doctor, don't you think we should call the doctor. या अगर आप ये कहना चाहें कि क्या आपको नहीं लगता कि माफ़ी मांगना ज़रूरी है, तो आप कह सकते हैं don't you think it's important to apologize, don't you think it's important to apologize.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।